जिसमें जो है स्टूडेंट्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो अभी हमारा एग्ज़ाम रहा था संगरूर पीजीआई का, तो उसमें जो है हमारे जो Questions आए थे उन्हीं को ही हम यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं कि जितने भी क्वेश्चन आए थे, वैसे हंड्रेड Questions रहे थे इसमें स्टूडेंट्स, जो कि डेढ़ घंटे का पेपर रहा था। और इसके अंदर जो है Questions जो हैं वो हमने जो है ऑलमोस्ट जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है वो हमने यहाँ पे आपके लिए लेके आए हैं। तो जितने भी क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस कर पाएंगे, बाकी आप लोग भी बताना कि आपके अकॉर्डिंग जो है कौन-कौन से Questions और रहे थे इसके अलावा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन आया था हमारे पास, देखेंगे कि which ethical principle shows obligation not to harm others, ठीक है। एज पर कुछ ऐसी स्टेटमेंट नहीं होगी, बट आपको ध्यान रखना है वहां पे लिखा था कि not to harm anyone, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग जो है ऐसा कौन सा एथिकल प्रिंसिपल है जिसके अकॉर्डिंग जो है जिसमें हमने दूसरे पर्सन को हार्म नहीं करना होता है, ठीक है। ये स्पेशली आपकी लाइन थी not to harm, ठीक है। तो ऑप्शंस जो थे स्टूडेंट्स वो एक दो वेरी कर सकते हैं कुछ कुछ ऑप्शंस, क्योंकि ये मेमोरी बेस्ड ही आपका आ, हम ये डिस्कशन कर रहे हैं। तो फर्स्ट था malpractice, non maleficence, outrage and beneficence, ठीक है। इनमें से जो है दो ऑप्शन आपके उस एग्जाम में थे जिनमें से आपका नॉन मालिफिसेंस था एंड वन is beneficence, ठीक है। तो सबकी आंसर की अलग ऑब्वियसली ये डिफरेंट ही रहेगी, बट एक्चुअल में जो है वो PGI Sangrur क्या मान के चलेगा, जो मेरे अकॉर्डिंग मुझे कंफर्म लगेगा कि कंफर्म आंसर सही होगा वो मैं आपको बता दूंगी। तो यहाँ पे जो स्टूडेंट्स जो पहला क्वेश्चन है, आप मुझे बताओगे कि इसमें राइट आंसर क्या था, राइट आंसर क्या था स्टूडेंट्स? तो यहाँ पे जो स्टूडेंट्स आपका जो राइट आंसर रहना था वो रहना था नॉन मालिफिसेंस, जिसके अंदर जो है हमने क्या नहीं करना होता, दूसरे पर्सन को हार्म नहीं करना होता है, ठीक है। तो this one is your ethical principle. एक ऑप्शन में मुझे बेनिफिसेंस भी था कि जो भी हम काम करेंगे ये एथिकल प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग जो, जो भी हम काम करते हैं वो दूसरे के लिए बेनिफिट के लिए ही हो, मतलब पेशेंट के बेनिफिट के लिए हो, वो बेनिफिसेंस। बाकी ये दो ऑप्शन है malpractice and outrage students, ये ऑप्शन में वैसे नहीं थे, जस्ट आपको यहाँ पे हम ऑप्शन के अकॉर्डिंग मतलब ऑप्शन डालने के लिए कर रहे हैं, ठीक है। बट यहाँ पे जो कंफर्म हमारा राइट आंसर रहना है वो रहेगा आपका non maleficence will be your right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन था कि अगर यूरिनरी ब्लैडर बच्चे फुल है, फुल यूरिनरी ब्लैडर है, तो जब आप परकशन करोगे तो कौन से साउंड वहां पे आपको थ्रू परकशन फील होगी, ठीक है। तो ऑप्शन में थे आपके पास resonance, dull sound, flat sound, hyper resonance, ठीक है। इनमें से स्टूडेंट्स दो साउंड वहां पे प्रेजेंट थी, दो हमने आपके लिए डाली है सो that कि ऑप्शन को फुलफिल करने के लिए। तो मुझे बताएंगे आपका, वेरी गुड विजय, पेपर बहुत अच्छा रहा, ठीक है।
बताएंगे बच्चे यूरिनरी जब ब्लैडर फुल होता है कौन सी साउंड आती है यहाँ पे? Resonance, dull sound, flat sound या हाइपर रेजोनेंस? हाँ जी, जो भी इसका बच्चे कंफर्म जो राइट आंसर रहना है वो रहेगा आपका, कौन सी साउंड रहती है, ये डल साउंड रहती है, ठीक है। जब भी ध्यान रखना कोई भी चीज बच्चे आपकी फुल होती है, जैसे लीवर हो गया, यूरिनरी ब्लैडर, इनका जब हम परकशन करते हैं तो कौन सी साउंड फील होगी हमें परकशन के थ्रू? डल साउंड। तो एक क्वेश्चन ये भी था आपके एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बड़े सिंपल से बेसिक से क्वेश्चन आए हुए थे, कुछ कुछ तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आए थे कि difference between apical pulse and radial pulse के बीच में हम क्या बोलते हैं, क्या इसको पल्स डेफिसिट बोलते हैं, पल्स प्रेशर बोलते हैं, सिस्टोलिक या डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर? क्या आंसर रहेगा बताएंगे मुझे। एपिकल पल्स और रेडियल पल्स के डिफरेंस के बीच को हम क्या बोलते हैं? <coughs> Apical pulse and radial pulse, फटाफट यहाँ पे आंसर करेंगे students, apical pulse and radial pulse. तो स्टूडेंट्स इसका जो आंसर रहना है वो रहना आपका पल्स डेफिसिट। कंफर्म आपका राइट आंसर जो जाएगा वो रहेगा pulse deficit will be your right answer, ठीक है। जो पल्स प्रेशर होता है बच्चे, क्योंकि ये भी क्वेश्चन में आया हुआ था, सो that हमने नेक्स्ट क्वेश्चन में इसको ऐड किया हुआ है, ये भी आपके एग्जाम में था कि, कि डिफरेंस बिटवीन जो है सिस्टोलिक और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर के बीच के डिफरेंस को हम क्या बोलते हैं, क्या इसको पल्स डेफिसिट बोलेंगे, पल्स प्रेशर, या हमने वही ऑप्शन डाले हुए हैं बट वहां पे ऑप्शन चेंज थे, बट ध्यान रखेंगे इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं पल्स प्रेशर, जो कि सिस्टोलिक और डायस्टोलिक के बीच में होता है, जो कि आपका कितना होता है बच्चे, 40 mm ऑफ एच जी होता है नॉर्मल, ठीक है। 120 माइनस अगर आप 80 करेंगे तो आपके पास 40 mm ऑफ एच जी रहेगा इसका राइट आंसर, ठीक है। ये भी कंफर्म आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट, क्योंकि बच्चे पेपर थोड़ा इजी वे में ही था, not easy भी नहीं हम बोल सकते कि क्योंकि क्वेश्चन जो है कुछ प्रायोरिटी बेस के क्वेश्चन भी थे, तो जनरल के लिए तो ऑब्वियसली 80, जिससे 80 से ऊपर की तरफ को मार्क्स होंगे उनका तो कंफर्म जो है ऑलमोस्ट बनने के चांसेस फुल ही हैं। 80 से नीचे वाले जो है अब डिपेंड ये करता है कि कितना, क्योंकि हम लोग यहाँ पे टेंटेटिव ही बता पाएंगे आपको, ठीक है। देखेंगे एक क्वेश्चन आया था बच्चे कि ये क्वेश्चन ना रिपीट हर एग्जाम का मोस्टली मुझे लगता है ये फेवरेट ही क्वेश्चन है, ये लेटेस्ट हिमाचल के एग्जाम में भी आया था। एक पेशेंट है कंप्लेंट कर रहा है abdominal cramps while giving the enema, what should the nurse do, ठीक है। देते देते टाइम जो है एनीमा को देते टाइम जो है एब्डोमिनल क्रैम्प्स अगर फील कर रहा है तो आप क्या करोगे, क्या उसमें ऑप्शन थे बच्चे, क्या आप प्रोसीजर को डिसकंटिन्यू करेंगे, क्या आप जो है हाइट ऑफ एनीमा कैन को रेज करेंगे, told the patient this is normal during enema, क्या ये बोलेंगे या इन्फॉर्म करेंगे फिजिशियन को? आंसर करेंगे स्टूडेंट्स।
बताओ बच्चे, फटाफट आंसर करेंगे। यहाँ पे जो है कुछ, यहाँ पे जो है क्वेश्चन आंसर जो है बच्चे ये भी बोल रहे होते हैं कि हम जो है हाइट जो है वो रेज करते हैं, बट ऐसा नहीं होता बच्चे। इसका कंफर्म जो राइट आंसर है ना वो रहना है हम प्रोसीजर को डिसकंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो टेम्परेरी हम स्टॉप करते हैं इसमें, ठीक है, सो that कि जो, क्योंकि एब्डोमिनल जो क्रैम्प्स होते हैं ये थोड़े टाइम के लिए होते हैं, फिर ये जैसे ठीक हो जाता है दोबारा से हम प्रोसीजर स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो इसका जो कंफर्म राइट आंसर रहना वो रहेगा आपका डिसकंटिन्यू द प्रोसीजर, ठीक है। तो option A will be your right answer बच्चे। एनिमा कैन का जो है ये हम पेशेंट को दिस इज नॉर्मल ये नहीं रहेगा, ये भी नहीं होगा, दिस वन भी, ये भी नहीं होगा, क्योंकि ये पहले भी एग्जाम में बच्चे रिपीट आया हुआ है, इसी साल आपका 2022 में भी ये रिपीट हुआ है एग्जाम में, ठीक है। तो ये आंसर इसका ये रहेगा, ठीक है, आप डिसकंटिन्यू करोगे इसको। नेक्स्ट देखेंगे मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन पूछी गई है पेरिटोनियल डायलिसिस की। Most common complication of peritoneal dialysis. हाँ जी, एनीमा हाइट, हाँ जी, कुछ ऑप्शन थे बच्चे ऐसे हाइट डिक्रीज करना, ठीक है, ये भी थे, बट यहाँ पे जो आंसर रहेगा वो आपका यही होगा कि डिसकंटिन्यू द प्रोसीजर। हाँ जी, था यहाँ पे ऑप्शन में था ऐसा स्टूडेंट्स, ठीक है। Most common complication of peritoneal dialysis. Good evening Parneet. Most common complication of peritoneal dialysis, तो इसका जो राइट आंसर है ना स्टूडेंट्स, जो मोस्ट कॉमन होता है वो होता है जो पेरिटोनाइटिस होता है, ठीक है। जो पेरिटोनियम हमारी कैविटी होती है उसकी इन्फ्लामेशन होने के चांसेस होते हैं, और जब पेरिटोनाइटिस होता है तो वहां पे जो है स्टूडेंट्स पेशेंट जो कंप्लेंट करता है वो सडन एब्डोमिनल क्रैम्प्स के लिए कंप्लेंट करता है, ठीक है। उसके साथ जो है जो कलर होता है, जो हम आउटफ्लो का कलर देखते हैं, क्योंकि डायलिसिस के दौरान हम इनफ्लो भी करते हैं, डायलिसेट फ्लूइड को डालते हैं और साथ के साथ जो आउटफ्लो को भी देखते हैं। तो आउटफ्लो का जो है अगर आपका कलर भी डिपेंड करता है, अगर ये क्लाउडी सा होता है, थोड़ा दुधला सा कलर होगा, तो that means कि ये भी इंडिकेट करता है कि पेरिटोनाइटिस को इंडिकेट करता है, और साथ के साथ सडन एब्डोमिनल क्रैम्प्स होते हैं, ठीक है। तो मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन रहेगी आपका कंफर्म राइट आंसर जो रहना है वो रहेगा आपका पेरिटोनाइटिस, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि which theory shows patient should be near to the nature. Question आया था मुझे थोड़ा सा घुमा के आया था, डायरेक्टली एनवायरनमेंट थ्योरी नहीं लिखी थी। क्वेश्चन में आया था कि ऐसा कौन सी थ्योरी है जो पेशेंट को शो कर, पेशेंट के लिए शो करता है कि वो नियर टू नेचर रहे। तो ऑप्शन में तो आपके ऑलमोस्ट तीन ऑप्शन ऐसे ही थे एग्जाम में, एक था फ्लोरेंस नाइटिंगेल, एक था मार्था रोजर्स और एक था आपका हेंडरसन थ्योरी और एक थी आपकी पेजेट थ्योरी, ठीक है। तो इनमें से कौन सा आपका आंसर रहेगा बताएंगे?
तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जो आपका कंफर्म राइट आंसर रहना रहे, रहेगा वो आता है आपका फ्लोरेंस नाइटिंगेल, जिन्होंने आपकी कौन सी थ्योरी दी थी, एनवायरमेंट थ्योरी दी थी। इन्होंने क्या बताया था कि जो पेशेंट की जो हमारी जो सिर्फ सिर्फ हम ये नहीं है कि उसकी ट्रीटमेंट चल रही है तो उसको हम क्योर कर पाएंगे, उसका एनवायरमेंट जो है हवा, पानी और खाना, वेंटिलेशन, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है पेशेंट की जो है हेल्दी लाइफ के लिए जो है और साथ के साथ जो उसकी रिकवरी के लिए। तो यहाँ पे जो है नेचर के नियर बाई जो है ये आपका रहेगा, ये दी थी फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने, ठीक है। थोड़ा सा घुमा के था ये। और फर्स्ट टाइम ये एनवायरमेंट थ्योरी जो है कब दी थी, ये 1860 के अंदर दी थी, 1860 में मुझे सबसे पहले फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने दी थी, ठीक है, 1860 में। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन था most reliable test for CNS patient, ठीक है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम वाले जो पेशेंट होते हैं उनके लिए सबसे रिलायबल पूछा हुआ है स्टूडेंट्स, रिलायबल। तो एक तो ऑप्शन में यही था, उसमें ऑप्शन जो है ये तीन ऑप्शन जो थे ये थे ही आपके ऑप्शन में। एक प्यूपिलरी रिस्पॉन्स था, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस था, डीप टेंडन रिफ्लेक्स था एंड पल्स ऑक्सीमेट्री टेस्ट, ठीक है। तो मोस्ट रिलायबल पूछा गया था क्योंकि अगर एक अगर आपको बच्चे वाइटल साइन आता कि मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका या फिफ्थ नंबर का जो वाइटल साइन होता है सीएनएस वाले पेशेंट के अंदर, तब तो आपका प्यूपिलरी रिस्पॉन्स जाना था, ठीक है, वाइटल साइन लिखा होता है। लेकिन रिलायबल इन्होंने जो है टेस्ट बोला है, तो जो कि वो कौन सा टेस्ट होता है आपका ग्लासगो कोमा स्केल होता है, ठीक है, जिसके थ्रू हम क्या पता लगाते हैं लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस। तो आपका जो आंसर रहना है वो रहेगा आपका लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस, ठीक है, इसका right answer level of consciousness रहना था, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक से थे स्टार्टिंग में क्वेश्चन। एक क्वेश्चन था मुझे रीडिंग के साथ था कि <clears throat> ABG है, एबीजी रिजल्ट जिसमें पीएच जो है 7.5 है, SpO2 का जो वैल्यू लिखी थी 86, PO2 हमारा 60, PCO2 29 और बाइकार्बोनेट थे 24, ठीक है। और कुछ पेशेंट के वाइटल्स भी लिखे थे 140 बाई 80 mm ऑफ Hg था और इसमें पल्स जो है 110 पर मिनट थी और रेस्पिरेटरी रेट था 40 पर मिनट, ठीक है। तो <coughs> यहाँ पे जो है अब आपको जो है यहाँ पे क्या याद रखना था कि क्या पहले तो आपको वैल्यू फाइंड आउट करनी थी कि कौन सा वाला पेशेंट है और फिर उसकी आपको मैनेजमेंट कैसे करनी होती है, ठीक है। तो पीएच तो है 7.5, that means कि नॉर्मल, क्योंकि आपको पता है पीएच कितनी होती है 7.35 से लेके होती है आपके बच्चे 7.45 जो कि हम लेते हैं। अगर इससे ज्यादा है तो वो एल्केलोसिस की तरफ को जाएगा, अगर आपका 7.35 से नीचे की तरफ को होता है तो वो आपका एसिडोसिस की तरफ को आता है। अब सेकंड चीज आपको ध्यान रखना था, दूसरी चीज आपके पास क्या लिखी हुई है बच्चे, PO2 तो ठीक है, यहाँ पे जो है पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का 60 लिखा हुआ है, PCO2 लिखा था 29, ठीक है। तो 29 के अंदर जो है यहाँ पे 29 का मतलब कि नॉर्मल हमारा जो पीसी, PCO2 होता है वो कितना लेते हैं हम लोग, 35 से लेके 45 के mm ऑफ Hg लेंगे।
ठीक है, PCO2 का, तो दैट मीन्स कि ये डिक्रीज है, PCO2 है हमारे पास डिक्रीज, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे स्टूडेंट्स, क्योंकि CO2 हमारी एसिडिक गैस होती है और यहाँ पे उसका लेवल हो रहा है डिक्रीज। अगर ये इंक्रीज होता तो ये एसिडोसिस की तरफ को जाता और रेस्पिरेटरी जाता, क्योंकि ये CO2 है हमारे लंग्स के साथ रिलेटेड है, ठीक है, मेटाबॉलिक के साथ नहीं। तो PCTO, PCO2 decrease हो रहा है और पीएच भी आपकी क्या है 7.5 है, दैट मीन्स कि ये कंडीशन कौन सी बच्चे, रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस की कंडीशन है। वाइटल्स हमें 140/80 जो है थोड़ा कंफ्यूज करने के लिए दिए हुए हैं, रेस्पिरेटरी रेट 40 ब्रेथ पर मिनट है, दैट मीन्स कि पेशेंट को जो है यहाँ पे वो रेट बढ़ा हुआ है। तो <coughs> आपको यहाँ पे क्या करना है, तो ऑप्शन याद रखना बच्चे, मैनेजमेंट है, मतलब एक तरह से रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस वाले पेशेंट की पूछी हुई, ठीक है। तो ध्यान रखना बच्चे, रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस वाले पेशेंट के अंदर हम क्या करते हैं, मैकेनिकल वेंटिलेशन देने की आपको जरूरत नहीं है। यहाँ पे मैकेनिकल वेंटिलेशन से तो रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस होता है, ऑक्सीजन एडमिनिस्टर करनी थी आपको यहाँ पे, ऑक्सीजन एडमिनिस्टर करनी थी आपको यहाँ पे। देन क्योंकि PO2 भी आपका डिक्रीज है स्टूडेंट्स, सोडा बाइकार्बोनेट नहीं देते हैं, ये ऑलरेडी एल्कली, एल्कली है, तो ऑलरेडी कंडीशन बच्चे एल्कलोसिस वाली है, तो यहाँ पे सोडा बाइकार्बोनेट देते हैं हम रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस वालों को, बच्चे कैल्शियम ग्लूकोनेट देते हैं, क्योंकि रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस वाले पेशेंट में हाइपोकैल्सीमिया देखने को मिलता है, हाइपोकैल्सीमिया देखने को मिलता है, कैल्शियम जो है बाइंड कर जाता है बच्चे एल्ब्यूमिन के साथ, कैल्शियम हो जाएगा डिक्रीज, तो आप यहाँ पे कैल्शियम ग्लूकोनेट देते हैं। उसके अलावा बच्चे बैग मास्क, ये मैकेनिकल वेंटिलेशन नहीं, हम यहाँ पे बच्चे पेपर बैग जो वेंटिलेशन होती है ना, पेपर बैग ब्रीदिंग के लिए बोलते हैं, पेपर बैग लेते हैं या फिर रीब्रीदर मास्क के थ्रू जो है, जिसमें क्या होता है जो पेशेंट होगा बच्चे वो CO2 क्या करेगा, एग्जिट करेगा, क्योंकि CO2 का लेवल डिक्रीज दिखने को मिल रहा है ना, तो CO2 उस पेपर बैग में जो है वो कलेक्ट हो जाएगा जब पेशेंट उसमें एक्सपायरेट करेगा, और उसी रेस्पिरेशन को जो उसी जो एक्सपायरेशन है उसको ही उसको क्या करना होता है, अंदर लेना होता है, क्योंकि बच्चे यहाँ पे CO2 का अमाउंट है डिक्रीज, तो हमें जो है वो CO2 कैसे मैकेनिकल नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्शन विल बी जो कंफर्म इसका राइट आंसर जाएगा स्टूडेंट्स वो ऑक्सीजन एडमिनिस्ट्रेशन जाएगा, ठीक है। बाकी मॉनिटर फॉर पल्मोनरी एम्बोलिज्म का रिलेशन नहीं है, क्योंकि पल्मोनरी एम्बोलिज्म का जो आपका अर्ली सिम्टम होता है वो होता है बच्चे चेस्ट पेन, ठीक है, चेस्ट पेन, टेकीकार्डिया, टेकीपीनिया वो होता है, बट यहाँ पे जो है आपका जो, अ, oxygen administration will be your right answer. नहीं नहीं, मैकेनिकल वेंटिलेशन नहीं होगा स्टूडेंट्स, मैकेनिकल नहीं, वो कंफ्यूज करने के लिए, मैकेनिकल नहीं होता, वेंटिलेशन करते हैं बट उसको बोलते हैं पेपर बैग वेंटिलेशन, जो आपके रीब्रीदर मास्क के थ्रू आप दे सकते हो, या पेपर बैग जिसमें पर्सन को क्या बोलते हैं हम कि उसी में ही आपको सांस जो है वो क्या करनी है, छोड़नी है, और जो छोड़ी हुई सांस होती है, क्योंकि हमारी जो सांस के थ्रू आपको पता है CO2 बाहर निकलती है, तो उस-, उसी CO2 को जो है साथ के साथ, क्योंकि जो हम सांस छोड़ते हैं बच्चों उसमें ऑक्सीजन भी होती है, CO2 भी होता है, तो उसी सांस को हम अंदर लेंगे, ठीक है, और ऑक्सीजन के साथ उसको अटैच किया होता है, मतलब जो आपका रीब्रीदर मास्क होता है ना उसको ऑक्सीजन के साथ अटैच करते हैं, और जो आपकी 1/3 एक्सपायरेशन वाली सांस होती है उसको दोबारा इनहेल करवाते हैं, क्योंकि PCO2 है यहाँ पे डिक्रीज, पीसीटू है डिक्रीज, रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस, आप मैनेजमेंट में पढ़ना, रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस वाले पेशेंट के अंदर हम रीब्रीदर मास्क का यूज करते हैं, नॉन रीब्रीदर मास्क आते हैं या पेपर बैग वेंटिलेशन बोलते हैं, और सोडा बाइकार्ब भी नहीं देंगे यहाँ पे। तो आपका कंफर्म जो राइट आंसर रहेगा बच्चों ऑक्सीजन एडमिनिस्ट्रेशन ही रहेगा, not mechanical, not mechanical. Option B will be your right answer. Next question देखेंगे, if the nurse gives potassium overdose to the patient then, अगर गलती से क्या किया है नर्स ने पोटेशियम ओवरडोज दे दिया है, बोलस फॉर्म में दे दिया है, तो व्हाट विल बी, क्या करोगे आप? क्या एनएस दोगे 0.9% या एनएस 0.45% दोगे या insulin plus dextrose 10% water solution देंगे या आरएल देंगे? बताएंगे मुझे आंसर में। <coughs> पोटेशियम ओवरडोज वाली, हाँ जी, वेरी गुड स्टूडेंट्स। यहाँ पे जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा इंसुलिन विद डेक्सट्रोज के साथ। क्यों? क्योंकि एक चीज का ध्यान रखेंगे, क्योंकि गलती से अगर आपने पोटेशियम से ज्यादा दे दिया, क्योंकि ये कार्डियक डिसरिथमिया कॉज करता है और पोटेशियम का ज्यादा बढ़ना जो है आपको पता है ये मसल को भी अफेक्ट करता है, उनकी वीकनेस कर देगा, उल्टा काम करता है, जो ऑपोजिट चलता है, ठीक है। और साथ के साथ जो है एक चीज ध्यान रखेंगे, जब भी पोटेशियम का लेवल हमारी बॉडी में बढ़ता है मतलब हाइपरकैलेमिया होता है। याद रखना बच्चे, हमारे कौन से एबीजी के साथ एसोसिएटेड होता है हाइपरकैलेमिया? मेटाबॉलिक एसिडोसिस। तो मेटाबॉलिक एसिडोसिस या हाइपरकैलेमिया दोनों के केस में हम क्या करते हैं, इंसुलिन देते हैं। और इंसुलिन हम किस में डालते हैं बच्चे? डेक्सट्रोज में डालते हैं, ग्लूकोज में डालते हैं। क्यों? क्योंकि इंसुलिन का एक बड़ा इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है हमारी बॉडी में। बच्चे ये क्या करता है, हमारी ब्लड से पोटाशियम को उठा के सेल में भेजता है, तो पोटाशियम चला जाएगा सेल के अंदर। और कोई भी चीज अगर हमने बॉडी में देखनी है बच्चों, हम ब्लड में देखते हैं, नॉट इन सेल, ठीक है। तो ये सेल में भेजता है अंदर, क्योंकि हमारा जो इंट्रासेलुलर कैटायन भी कौन होता है, पोटाशियम होता है, ठीक है। और डेक्सट्रोज हम इसलिए दे रहे हैं क्योंकि इंसुलिन क्या करवाएगा बच्चे, साथ के साथ हाइपोग्लाइसीमिया भी तो करवाएगा, और हाइपरग्लाइसीमिया से ज्यादा खतरनाक होता है हाइपोग्लाइसीमिया। तो इसीलिए हम डेक्सट्रोज साथ में चलाएंगे सो that उसको ग्लूकोज भी कम ना होए और साथ के साथ इंसुलिन जो है वो पोटाशियम को सेल के अंदर भेज दे और ब्लड के अंदर पोटाशियम कम हो जाए, ठीक है। तो आपकी जो पोटाशियम ओवरडोज के केस में हाइपरकैलेमिया या मेटाबॉलिक एसिडोसिस की कंडीशन में आपका इंसुलिन प्लस डेक्सट्रोज जाता है। तो कंफर्म आपका राइट आंसर सी ही रहेगा, ठीक है। 0.9% एनएस जो है बच्चे ये कब देते हैं हम लोग, ये हम तब देते हैं डीकेए वाले पेशेंट में, डायबिटीज कीटोएसिडोसिस वाली कंडीशन होती है उसमें देते हैं, क्योंकि वहां पे ग्लूकोज जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, 300 से 800 तक पहुंच जाता है, तो वहां पे हम डेक्सट्रोज ना देके क्या देते हैं, वहां पे पहले स्टार्ट ही एनएस से करते हैं। डेक्सट्रोज या इंसुलिन, डेक्सट्रोज जो है हम स्पेशली तब देते हैं जब उसका जो है 250 एम जी पर डेसीलीटर से नीचे आ जाएगा ना, जैसे ब्लड ग्लूकोज, क्योंकि हम ऑब्वियसली उसको ट्रीटमेंट दे रहे होंगे तो उसका ब्लड ग्लूकोज भी नीचे आएगा। तो जब नीचे आएगा ढाई सौ से नीचे, तब हम जो है साथ के साथ उसको डेक्सट्रोज जो है वो वो चलाते हैं, सो that hypoglycaemia में ना गलती से चला जाए, ठीक है। तो इसीलिए आपका जो कंफर्म यहाँ पे राइट आंसर बच्चों ऑप्शन सी ही जाएगा, ये कंफर्म है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Before tracheostomy care what will the nurse first do? Tracheostomy care करने से पहले सबसे पहले नर्स क्या करेगी? क्या वो जो ट्विल टेप हम टेप जो बच्चे बांधते हैं क्या उसको लूज करेगी, क्या सक्शनिंग करेगी पहले, या ट्रैकियोस्टमी साइट को क्लीन करेगी, या पेन सिग्नल जो है उसको बोलेगी कि जैसे अगर आपको पेन होती है तो आपने हाथ को रेज करना है। तो ये ऑप्शन चारों के चारों एज इट इज थे। <coughs> आप आंसर करेंगे मुझे फटाफट, क्या आंसर लगता है आप लोगों को? फटाफट आंसर करेंगे स्टूडेंट्स, कौन सा आंसर रहेगा? रजनी भारद्वाज ए आंसर कर रही हैं, एमसी स्टैंड डी ऑप्शन की तरफ जा रहे हैं, जैस्मिन सी। बाकी बाकी मुझे फटाफट आंसर करेंगे, क्या लगता है आप लोगों को? <coughs> Sidhu Tiwari A, Manisha C, Meera Hazel D. मुझे पेन सिग्नल तो तभी होगा ना अगर देखो ऑप्शन डी तो नहीं होगा, ठीक है, कि क्योंकि यहाँ पे जो है बेशक, क्योंकि पेन कैसे हो सकती है पेशेंट के, आप सिर्फ क्या कर रहे हो, केयर कर रहे हो, ट्रैकियोस्टमी केयर, उसको पेन होता है तो आप केयर काहे को करते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको क्या है ना, पेन सिग्नल के लिए तो नहीं डेफिनेटली होगा। यहाँ पे जो है मेरे को भी थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि इसमें राइट आंसर क्या रहेगा। मेरे अकॉर्डिंग जो है वो ऑप्शन सी होना चाहिए कि पहले जो है साइट को क्लीन करना, ठीक है, और उसके अलावा जो है हो सकता है ऑप्शन ए भी आपका राइट हो सकता है कि ट्विल टेप जो है उसको पहले लूज करना, बट मेरे अकॉर्डिंग जो है मुझे ऑप्शन सी सही लग रहा है। I am not sure, PGI Sangrur अब ये चीज डिपेंड करता है कि वो कौन सा इसका सही आंसर करेंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा <coughs> क्योंकि मेरी तरफ से तो ऑप्शन सी होना चाहिए, बाकी मैं ये नहीं कंफर्म बोल सकती कि इसका कंफर्म यही होगा, ठीक है, क्योंकि हो सकता है इसका ऑप्शन ए भी हो सकता है, ऑप्शन सी भी हो सकता है, दोनों में से ही होगा, ए या सी में से ही रहेगा ऑप्शन, ठीक है। तो जिनका ए या सी में से है उनके चांसेस हैं कि वो सही हो, बट मेरे according option C will be your right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। In haemophilia which clotting factor is deficient? ये हमने लाइव क्वेश्चन में भी मुझे डिस्कस किए होते हैं। फैक्टर <coughs> एट <coughs> सॉरी फैक्टर नाइन है, फैक्टर एट है, फैक्टर इलेवन है, फैक्टर ट्वेल्व है।
Before tracheostomy care what will be the nurse first do? सब सॉरी हेमोफीलिया में जो है क्लॉटिंग फैक्टर कौन सा डेफिशिएंट? तो आपको तब जो हेमोफीलिया के अंदर जो मेनली आपका क्लॉटिंग फैक्टर नंबर एट होता है डेफिशिएंट, ठीक है, और ए के अंदर होता है बच्चे आपका एट, और अगर बी होता तो आपका नाइन जो होता है वहां पे डेफिशिएंट होता है, ठीक है। लेकिन मोस्ट कॉमन जो टाइप का हेमोफीलिया होता है वो होता है हेमोफीलिया ए, ठीक है। तो ऑप्शन जो है आपका कंफर्म बी ही रहेगा, हेमोफीलिया फैक्टर एट की वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था बच्चे, सिम्टम ऑफ आईवी इन्फिल्ट्रेशन के सिम्टम क्या होते हैं? ये क्वेश्चन बड़ी बार पूछा जाता है exam actually. Warm and inflamed skin होगी, कूल क्लैमी एडिमेटस स्किन था, ब्लू कलर स्किन थी या वार्म स्किन, ठीक है। तीन ऑप्शन इसमें कंफर्म एग्जाम के थे कंफर्म। तो वार्म वार्म कभी नहीं होती है स्टूडेंट्स, ध्यान रखना, वार्म तो कभी नहीं होगी आईवी इन्फिल्ट्रेशन में, जहां पे आप क्या करते हो कैनुला के थ्रू, जब आपने कैनुला लगाया होगा पेशेंट को, जो आईवी फ्लूइड है वो टिश्यूज की तरफ को इन्फिल्ट्रेट हो जाता है, तो पेशेंट के आपको बच्चे सबसे पहला ही यहाँ पे सिम्टम होता है अगर जहां पे भी वर्ड आ जाए कूल क्लैमी, ठीक है, और हल्की से वहां पे एडिमा भी होगा, तो ये ऑप्शन में एज it is था, तो option B will be your right answer, option B will be your right answer, ठीक है। ठीक है, तो ऑप्शन बी है स्टूडेंट्स इसका राइट आंसर। एक आया था लिनफेल्टर सिंड्रोम का, ठीक है, कि कौन कौन से लिनफेल्टर सिंड्रोम होता है बच्चे, ज्यादातर मेल्स में होता है, और जो एक होता है इसके ऑपोजिट टर्नर सिंड्रोम होता है वो फीमेल बेबी में होता है, ठीक है। तो लिनफेल्टर में क्या होता है बच्चे, एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम होता है, ठीक है, तो forty seven X X Y बोलेंगे, forty five x S Y या फोर्टी फाइव एक्स एस या फोर्टी फाइव एक्स वाई ऑप्शन में थे आपके। तो ध्यान रखने बच्चे लिनफेल्टर के अंदर क्या होता है, एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम होता है और ये मेल्स के अंदर होता है, ठीक है। तो आपको पता है मेल्स के जो सेक्स हार्मोन्स होते हैं वो होते हैं एक्स वाई, तो मैंने बोला एक एक्स्ट्रा होगा, ठीक है, एक्स्ट्रा, और आपको पता है 46 होते हैं हमारे number of chromosomes, total number of chrome, लेकिन इसमें एक ऐड हो गया तो ये 47 हो जाता है स्टूडेंट्स। तो इसका जो आपका राइट आंसर रहना तो कंफर्म आपका राइट आंसर ऑप्शन ए ही रहेगा, ठीक है। और अगर आपका जो है टर्नर सिंड्रोम के अंदर बच्चे एक्स क्रोमोसोम होता है एब्सेंट, तो वहां पे आपका क्या होना है फोर्टी फाइव एक्स जीरो होगा, एक एक्स क्रोमोसोम एब्सेंट होता है और वो एक कम होगा तो 45 होगा वो, ठीक है। तो option A will be your right answer, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था placental circulation starts at eleventh day में स्टार्ट होती है, एट्थ डे में, ट्वेंटी फर्स्ट डे में या नाइनटीन्थ डे में, कौन से डे में स्टार्ट होती है? <coughs> फटाफट आंसर करेंगे। Placental circulation students, student placental circulation जो है <coughs> हमारी एक होती है स्टूडेंट्स वैसे फीटो फीटोप्लेसेंटल सर्कुलेशन और एक होती है यूट्रोप्लेसेंटल सर्कुलेशन। यूट्रोप्लेसेंटल सर्कुलेशन का मतलब होता है जहां पे बच्चे यूट्रस से प्लेसेंटा की तरफ को जो सर्कुलेशन स्टार्ट होती है वो तो होती है नाइन्थ डे पे, वो तो होती है आपकी नाइन्थ डे पे। लेकिन एक आता है आपका फीटोप्लेसेंटल सर्कुलेशन, फीटोप्लेसेंटल सर्कुलेशन वो होती है आपकी ट्वेंटी फर्स्ट डे पे, ट्वेंटी फ़र्स्ट डे पे स्टार्ट होती है। तो यहाँ पे जो है स्टूडेंट्स आंसर जो रहेगा वो रहना है आपका ट्वेंटी फ़र्स्ट डे, ठीक है। <coughs> Twenty first day will be your right answer बच्चे, आपका ट्वेंटी फ़र्स्ट डे रहेगा इसका आंसर, ठीक है। <coughs> क्योंकि इसमें पर्टिकुलर वैसे पूछा नहीं था यूट्रोप्लेसेंटल या फीटोप्लेसेंटल सर्कुलेशन, बट हम फिर भी बोलते हैं कि ट्वेंटी फ़र्स्ट डे पे स्टार्ट होती है। अगर लिखा होता प्रॉपर यूट्रोप्लेसेंटल तो नाइन्थ डे पे होती है और फीटोप्लेसेंटल होती है हमारी कब, ट्वेंटी फ़र्स्ट डे पे, ठीक है। तो यहाँ पे ट्वेंटी फ़र्स्ट डे जो है आपका राइट आंसर रहना था, ठीक है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी के अंदर कौन सी लेयर बच्चे एंडोमेट्रियम की शेड ऑफ होती है? डेसिडुआ वेरा होती है, बेसिलिस होती है, डेसिडुआ कॉम्पैक्ट लेयर या फंक्शनल लेयर, कौन सी होती है इसमें शेड ऑफ एंडोमेट्रियम? एंडोमेट्रियम क्या आपको पता है बच्चे, डेसिडुआ के, डेसिडुआ हम बोलते हैं एंडोमेट्रियम को ही ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। तो उस टाइम जो होती है बच्चे तीन लेयर की फॉर्मेशन होती है, एक होती है आपकी डेसिडुआ वेरा और एक होती है बेसिलिस और एक होती है कॉम्पैक्ट लेयर, ठीक है। तो यहाँ पे जो बच्चे कंफर्म आपका राइट आंसर रहना है वो रहेगा option B will be your right. Decidua बच्चे बेसिलिस जो होती है वो उस टाइम क्या होती है, वो शेड ऑफ होती है एंडोमेट्रियम की, ठीक है। <coughs> ये ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो option B will be your right answer. Question आया था बच्चे ऐसी कौन सी ड्रग है जो which can't cross the placenta, कौन सी नहीं करती है, सेफ होती है बच्चे प्रेगनेंसी में। याद रखना आपकी हेपरिन सबसे सेफ होती है, heparin is the safe drug in pregnancy, it can't cross the placental barrier, ध्यान रखना। बाकी बच्चे ये morphine, warfarin, magnesium sulphate cross कर जाती हैं बट हेपरिन नहीं करती है, it is the safe during pregnancy. तो ऑप्शन विल बी कंफर्म आपका राइट आंसर रहना है option B, option B will be your right answer, ठीक है। क्वेश्चन आया था which is not a tocolytic agent नहीं है, ऑप्शन में थे मिसोप्रोस्टोल, मैग्नीशियम सल्फेट, साल्बुटामोल और आइसोसुक्सप्रिन, ठीक है। इनमें से कौन सा टोकोलाइटिक? टोकोलाइटिक एजेंट बच्चे वो होते हैं जो हमारे क्या करते हैं, यूट्राइन कंट्रैक्शन को सप्रेस करते हैं, नॉट एनहांस, सप्रेस करते हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जो है <coughs> मिसोप्रोस्टोल भी था, मैग्नीशियम सल्फेट था, साल्बुटामोल, आइसोसुक्सप्रिन भी था, ठीक है। तो ध्यान रखना जो है एक ही नहीं है इसमें बच्चे, बाकी सारे टोकोलाइटिक एजेंट्स हैं। इसमें जो कंफर्म आपका राइट आंसर रहना है वो रहेगा आपका बच्चे misoprostol will be your confirm right answer. Tocolytic agent नहीं है क्योंकि इसको तो हम एबॉर्शन में देते हैं सो that कि क्या होगा, यूट्राइन कंट्रैक्शन क्या होती है वो इंक्रीज होती है सो that कि जो आपका एबॉर्टस है वो एक्सपेल आउट होता है, ठीक है। तो कंफ्यूज करने के लिए साल्बुटामोल भी डाला था जो कि एक ब्रोंकोडायलेटर है, but it also act as a tocolytic agent. Beta mimetics के अंदर भी आता है आपका साल्बुटामोल, टर्बुटालिन, ध्यान रखना टर्बुटालिन, ये salbutamol, isoxsuprine, magnesium sulphate, this all are the tocolytic agents. बच्चे मिसोप्रोस्टोल नहीं है। Option A will be your confirm right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन था ब्रीच प्रेजेंटेशन के अंदर बच्चे प्रेजेंटिंग जो पार्ट होगा फीटल हेड का वो कौन सा होता है? ब्रीच प्रेजेंटेशन है और प्रेजेंटिंग पार्ट पूछा है फीटल हेड का, ऑसिपिटो ब्रेगमेटिक, मेंटोवर्टेक्स, सब मेंटोवर्टेक्स या ऑसिपिटो फ्रंटल, इनमें से कौन सा जो है वो आपका कंफर्म राइट आंसर है ना ब्रीच प्रेजेंटेशन के दौरान आपका फीटल हेड का कौन सा डायमीटर होता है उस टाइम। इसका जो कंफर्म आपका स्टूडेंट्स राइट आंसर है ना, जो आपका सबसे लार्जेस्ट डायमीटर होता है बेबी के हेड का, एंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर, जो mentovertex will be your confirm confirm right answer. Mentovertex होता है आपका सबसे लार्जेस्ट एंटीरियर पोस्टीरियर हेड होता है, आ, मतलब आपका डायमीटर होता है जो कि होता है 13.5 सेंटीमीटर होता है, ठीक है। फीटस का आपका एंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर होता है फीटल हेड का, ठीक है। तो ये आपका बच्चे जब भी ये होता है तो ब्रो प्रेजेंटेशन होती है, ध्यान रखना, ब्रो ब्रो प्रेजेंटेशन। अच्छा क्वेश्चन में था मुझे ब्रीच प्रेजेंटेशन है और नॉट ब्रीच, यहाँ पे ब्रो होना चाहिए था, ब्रो प्रेजेंटेशन में पूछा गया था, ठीक है। तो ब्रो प्रेजेंटेशन होती है बच्चे मेंटो वर्टेक्स के अंदर, ठीक है, नॉट ब्रीच नहीं था, ब्रो था यहाँ पे, ब्रो, ठीक है। ब्रो प्रेजेंटेशन कौन से फिटल हेड में, तो इसका जो आंसर रहेगा वो option B will be your confirm right answer, confirm है स्टूडेंट्स ये। लास्ट क्वेश्चन की तरफ को देखेंगे। क्वेश्चन है if after delivery mother temperature is 100.4 degree Celsius what should the priority nursing role, ठीक है। जैसी मदर की डिलीवरी हो जाती है और इसके अंदर जो है अगर 100.4 डिग्री उसका टेम्परेचर आ रहा है, ठीक है, तो आप क्या करोगे एज ए नर्स यहाँ पे, क्या नोटिफाई करोगे फिजिशियन को, क्या उसको ओरल फ्लूइड दोगे, document the finding, document the finding, और या फिर एंटीबायोटिक दोगे उसको, डॉक्यूमेंट द फाइंडिंग या प्रोवाइड एंटीबायोटिक। हाँ जी क्लाउडिया, आयुष, मुझे क्या पूछने की कोशिश कर रहे हो आप लोग, क्या पूछ रहे हो, प्लीज लिख रहे हो आप, क्या पूछना चाह रहे हो, क्वेश्चन लिखेंगे अपना। हाँ जी, इसमें मुझे कंफर्म आपका राइट आंसर ओरल फ्लूइड ही होता है, क्योंकि स्टार्टिंग के टाइम पे क्या होता है स्टूडेंट्स, यूजुअली मदर का जो बॉडी का टेम्परेचर होगा आफ्टर डिलीवरी इंक्रीज होता है, ठीक है। और यहाँ पे जो है अगर 100.4 डिग्री से अगर ऊपर जाता है, ठीक है, तो वहां पे जो है परप्यूरियल पायरेक्सिया की तरफ को भी देख सकते हो, और वो 24 आवर के बाद होता है। लेकिन अगर यहाँ पे टाइमिंग नहीं लिखी है, सिर्फ सिंपल सा लिखा था कि 100.54 डिग्री तक टेम्परेचर है, तो क्या करोगे, मुझे उसको ओरल फ्लूइड दो, क्योंकि उस टाइम आपका हाइड्रेशन स्टेटस मेंटेन करना इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो ऑप्शन बी ही रहेगा इसका राइट आंसर, ठीक है, ऑप्शन बी कंफर्म इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जो हेगार साइन पूछा गया था। हेगार साइन जो है ये कौन से वीक्स में देखने को मिलता है? टेन वीक्स पे, इलेवन पे, फोर वीक्स पे या एट वीक्स ऑफ गेस्टेशन पे। हेगार साइन क्या होता है बच्चे? हेगार साइन होता क्या है आप लोग बताएंगे? <coughs> हेगार साइन, हेगार साइन होता है जी ये आपके सिक्स टू, आप बोल सकते हो six to eight weeks of gestation पे जो है ये एग्जामिनर जो होता है ये फील करता है मुझे प्रोबेबल साइन ऑफ प्रेगनेंसी है, ये प्रोबेबल साइन ऑफ प्रेगनेंसी, ठीक है। जितने भी साइंस होते हैं ये प्रोबेबल साइंस होते हैं और इसका बच्चे कंफर्म आपका right answer eight weeks of gestation ही रहना, क्योंकि सिक्स टू एट वीक्स की तरफ को जो है इसका राइट आंसर होता है, मतलब कि six to eight weeks of gestation पे स्टार्ट होता है। इसमें क्या हो जाती है, सॉफ्टनिंग ऑफ द जो इस्थमस जो पार्ट होता है आपका यूट्रस का जो इस्थमस पार्ट होता है उसकी हो जाती है सॉफ्टनिंग, ठीक है। तो कंफर्म आपका option D will be your right answer, जिसमें एट वीक्स ऑफ गेस्टेशन किया होगा वो आपका सही आंसर रहेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था, after delivery of mother having placenta previa what is the expected complication. मतलब मदर को क्या था मुझे प्लेसेंटा प्रीविया था, उसकी डिलीवरी होगी है, उसके बाद जो है कौन सी कॉम्प्लिकेशन आपको उस मदर में देखने को मिलेगी आफ्टर द डिलीवरी। ऑप्शन में एक डीआईसी था, एक हैमरेज था, दो ऑप्शन के इसके बारे में मुझे आइडिया नहीं है कि क्या ऑप्शन होंगे, बट दो कंफर्म आपके ऑप्शन में थे, डीआईसी और हैमरेज। दोनों में कंफ्यूजन है क्योंकि डीआईसी के लिए भी हम मॉनिटर करते हैं स्टूडेंट्स और हैमरेज भी उसमें दोनों कॉम्प्लिकेशन में रहता है, ठीक है। तो it depends upon कि आपका पीजीआई संगरूर जो है बच्चे कौन सा इसमें आंसर करेगा, डीआईसी या हैमरेज दोनों में से ही रहेगा, क्योंकि उसमें भी बच्चे क्योंकि प्लेसेंटा प्रीविया में ब्लीडिंग होती है तो जो ब्लीडिंग होगी क्योंकि उसमें क्लॉटिंग फैक्टर भी लॉस करेंगे तो डीआईसी। अगर आप एनक्लेक्स की बुक देखोगे तो दोनों उसमें मेंशन किए हैं कॉम्प्लिकेशंस, डीआईसी के लिए भी आप मॉनिटर करते हो और हेमरेज के लिए भी मॉनिटर करते हो, बोथ के लिए मॉनिटर करते हैं, ठीक है। तो अब it depends upon कि पीजीआई संगरूर इसमें से कौन सा राइट आंसर लेगा, तो डीआईसी या हेमरेज दोनों में से होगा। मेरे अकॉर्डिंग जो है ये हेमरेज भी हो सकता है, डीआईसी भी हो सकता है, it depends upon the examiner. तो हो सकता है हेमरेज की तरफ को, हेमरेज की तरफ, क्योंकि दोनों ही कॉम्प्लिकेशन है स्टूडेंट्स, दोनों ही कॉम्प्लिकेशन है, तो हेमरेज रहेगा, इसके अलावा और नहीं होंगे ऑप्शंस में, ठीक है। और एक क्वेश्चन आया था हियरिंग एरिया जो है बच्चे आपके कौन सी लोब में होता है, तो आपको पता है ये तो सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है, बार बार हम लाइव में इसको डिस्कस करते रहते थे। एब्रप्शियो में हाँ जी डीआईसी होता है स्टूडेंट्स, ऐसा नहीं है, दोनों में होता है, प्लेसेंटा प्रीविया में भी होता है, ठीक है, ऐसा नहीं है क्योंकि ब्लीडिंग तो दोनों में हो रही होती है ना, और ब्लीडिंग में दोनों के दोनों में क्या होगा, क्लॉटिंग फैक्टर लॉस होंगे। डीआईसी जो है आपका मेनली दोनों की ही कॉम्प्लिकेशन में आता है, बाकी कंफर्म क्या होगा वो आपको जो है वो अब क्योंकि ये मैं हंड्रेड परसेंट सही नहीं बोल सकती उसको कि हंड्रेड परसेंट सही होगा, ठीक है। हेयरिंग एरिया जो है कौन सी लोब में होता है, ये आपके टेम्पोरल लोब में होता है, जैसे कि आपको पता ही है, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आज हम स्टूडेंट्स 25 ही क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। 25 जो है हम कल के live session में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अ, देखेंगे 24 number question, after discharge of ileostomy patient which diet is recommended. मतलब पेशेंट जो है बच्चे इलियोस्टमी की गई है उसकी और उसको घर भेज दिया गया है, और कौन सी डाइट आप उसको रिकमेंड करोगे? क्या उसको आप सोडियम के लिए बोलोगे, पोटाशियम के लिए, विटामिन बी ट्वेल्व के लिए या फाइबर के लिए? या फाइबर के लिए बोलोगे? क्योंकि मैक्सिमम बच्चों ने मुझे पता है विटामिन बी ट्वेल्व किया हुआ है, इसका विटामिन बी ट्वेल्व की तरफ को किया हुआ है। बट विटामिन बी ट्वेल्व का जो है स्टूडेंट्स, क्योंकि हमारी जो इलियोस्टमी होती है, क्योंकि हम इलियम में करते हैं उसको, तो वहां पे जो है क्योंकि टर्मिनल इलियम में ही हमारी कौन सी विटामिन की एब्जॉर्प्शन होती है, विटामिन बी ट्वेल्व की होती है, ठीक है। बट यहाँ पे सस्पेंस पे मुझे फाइबर भी है, फाइबर भी है, फाइबर भी हम स्टूडेंट्स क्या करते हैं, फाइबर डाइट लेने को भी बोलते हैं, क्योंकि इलियोस्टमी के अंदर मुझे वाटरी स्टूल होता है, ठीक है, तो स्पिलेज के चांसेस भी ज्यादा होते हैं। तो यहाँ पे जो है हम स्टार्टिंग में तो पेशेंट को जो है लो फाइबर बोलते हैं, लेकिन जैसे घर उसको भेज देंगे तो आफ्टर डिस्चार्ज जो है हम बच्चे फाइबर इंक्रीज करने के लिए बोलते हैं, ठीक है। सप्लीमेंट बच्चे सारे के सारे जो है, तो फाइबर भी आपका सप्लीमेंट है, vitamin B twelve. Sodium potassium तो नहीं होगा, डेफिनेटली नहीं होगा बच्चे, सोडियम पोटाशियम नहीं होगा, सोडियम और पोटेशियम में से नहीं होंगे आंसर, ठीक है। आइदर इसका विटामिन बी ट्वेल्व हो सकता है, फाइबर भी हो सकता है, मेरे अकॉर्डिंग फाइबर होना चाहिए। Let's see कि PGI Sangrur क्या करेगा इसको, ठीक है। फाइबर होना चाहिए क्योंकि आपका बच्चे फाइबर हम दे के करते हैं, सो that क्यों वाटरी, वाटरी स्टूल हो जाता है इसके अंदर, ठीक है, फाइबर हम दे के करते हैं, ठीक है। Let's hope, uh, क्या इसका आंसर रहेगा, होगा तो दोनों में से ही है, इन दोनों में से ही ऑप्शन की तरफ से रहेगा, ठीक है, बट कंफर्म नहीं पता है कि कौन सा हो सकता है इसमें, ठीक है। <coughs> लास्ट क्वेश्चन अभी हम डिस्कस करेंगे, in a child having TOF what behaviour should prevent after surgery, ठीक है। सर्जरी हुई है बच्चे, टॉफ वाला पेशेंट है, बच्चा है, उसके, अ, कौन सा ऐसा बिहेवियर है जो आप प्रिवेंट करोगे? क्या क्राइंग आप करोगे स्टेनिंग के लिए, साइनोसिस के लिए, या उसको अननेसेसरी मोबिलाइज नहीं करोगे? तो यहाँ पे जो आपका बच्चे राइट आंसर रहेगा वो रहेगा क्राइंग, क्योंकि यहाँ पे पेशेंट को वैसे ही टेट स्पेल हो रहे होते हैं और क्राइंग की वजह से है ब्लू स्पेल, टेट स्पेल जिनको हम बोलते हैं, वहां पे हम प्रिवेंट ही क्राइंग करते हैं। तो उसको जो है डॉक्टर ने पहले से एसओएस में लिखा होता है बच्चे डाइजीपाम, ठीक है, ताकि उसको सिडेट किया जाए, ठीक है, क्योंकि क्राइंग जितना ज्यादा वो क्राई करेगा तो उसकी ऑक्सीजन डिमांड बच्चे इंक्रीज होगी और इंक्रीज होगी तो ऑटोमेटिकली उसको साइनोसिस देखने को मिलेगा, ठीक है। और स्ट्रेनिंग जो है उसको आप कंट्रोल ही नहीं कर पाओगे, स्ट्रेनिंग उसका नहीं कंट्रोल कर पाओगे आप लोग। साइनोसिस कैसे कंट्रोल कर पाओगे? साइनस से पहले आपको क्राई के लिए इमोलाइजेशन, इम, सॉरी, आपको जो है अननेसेसरी मोबिलाइजेशन जो है, इमोबिलाइजेशन, ये आपको इससे प्रिवेंट करने की जरूरत नहीं है, आपको मेन होता है यहाँ पे क्राइंग, ठीक है। तो option A will be your right answer, ठीक है। तो आज के लाइव क्वेश्चन जो है बच्चे, आज पे, आज हम यहीं पे ही इसको अभी स्टॉप करेंगे live session को।
इसके अलावा जो है नेक्स्ट जो क्वेश्चन रहेंगे वो हम आपके साथ दोबारा से कल आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा। फाइव फिफ्टीन के अराउंड हम लाइव आएंगे दोबारा से नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करने के लिए, ठीक है। I hope आप लोगों को जो है क्लैरिफाई हो गए होंगे। जो मेरे अकॉर्डिंग हंड्रेड परसेंट सही है वो मैंने आपको बता दिए। दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें दो में जो है वो आ, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, it depend बच्चे PGI Sangrur क्या लेगा इसको आंसर। तो जब फाइनल हमारे पास आंसर की या फाइनल जो है उसका आंसर जब हमारे पास आ जाएगा तो उसमें आपको और पता लग जाएगा, ठीक है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी मुझे? एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है मुझे लगता है 80 प्लस जाएगी आपकी जनरल वालों के लिए, 80 प्लस ही रहेगी, कंफर्म है 80 प्लस, ठीक है, क्योंकि पेपर जो है ज़्यादा टफ नहीं था तो 80 प्लस ही रहेगी आपकी जनरल वालों के लिए, ठीक है। बाकी दो तीन मार्क्स फाइव मार्क्स जो है आपके अनदर कैटेगरीज के लिए रहेंगे, ठीक है, 75 70 तक जो है दूसरी कैटेगरीज के लिए, बट 80 प्लस तो जाएगी ही जाएगी कट ऑफ, ठीक है, ये आपके जनरल कैटेगरीज के लिए, ठीक है। तो जिनके 80 प्लस होंगे वो आप सोच सकते हो कि सिलेक्शन, क्योंकि सीट्स भी कम है तो उस हिसाब से। हाँ जी, कफिंग भी था, बट कफिंग के लिए जो है बच्चे कफिंग का भी नहीं रहेगा, क्राइंग सबसे ज्यादा मेन इंपॉर्टेंट होता है इसमें। हाँ जी, क्राइंग मेन इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। स्टूडेंट्स आज का live session हम यहीं पे ही ओवर कर रहे हैं, बाकी we will continue after tomorrow, ठीक है। टुमारो हम इसको डिस्कस करेंगे फाइनली, ठीक है। तो I hope आप लोगों को जो है ये।